स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का exam guruji by arvind sir YouTube channel में। देखिए, ग्रामीण बैंक के एक नई भर्ती है आप सभी के लिए। अगर आप ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके हैं एनी स्ट्रीम से, कहने का मतलब है चाहे आप बीए कंप्लीट किए हों, चाहे बीएससी कंप्लीट हो, या गाइज अगर आप ग्रेजुएशन कंप्लीट हैं किसी भी सब्जेक्ट से और किसी भी स्टेट से, तो आपके लिए ये एक सुनहरा मौका है बैंक में नौकरी करने का। दूसरा और सबसे आसान अगर कहा जाए तो ये एक ऐसी भर्ती है जिसमें इंग्लिश कंपलसरी नहीं है। कहने का मतलब है मेरे प्यारे भाई, इसमें ऑप्शनल दिया गया है कि आप चाहें तो हिंदी के क्वेश्चंस को सबमिट कर सकते हैं, आप चाहें तो इंग्लिश के क्वेश्चंस को सबमिट कर सकते हैं। तो मेरे प्यारे भाई, ये बहुत ही बेहतरीन जॉब है जिसके बारे में मैं आज की इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और दूसरी बात, आप जानते हो भाई कि बैंक की नौकरी कितनी मज़ेदार की नौकरी होती है। पहले तो मैं इसके बारे में कुछ डिटेल आपको बता देता हूं, उसके बाद मैं इसके जॉब प्रोफाइल के बारे में कुछ और आपको बताऊंगा। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि टोटल जो Post है वो पचपन सौ है। हालांकि अब की बार ये कम आ रही है, हालांकि इसके पहले बहुत ज़्यादा ज़्यादा Post आती थी, लेकिन फिर भी पचपन सौ आपके लिए बहुत है। ये ऑल इंडिया वैकेंसी है। इंडिया के किसी भी स्टेट से जो भी कैंडिडेट, चाहे वो मेल हैं चाहे फीमेल हों, ग्रेजुएशन कंप्लीट किए हैं, वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ना तो इसमें कोई हाइट की ज़रूरत है, ना ही किसी की कोई भी फिजिकल की ज़रूरत है। केवल और केवल ज़रूरत है तो आपकी पढ़ाई की, आपकी मेहनत की। देखिए, इसमें Post की बात करें तो ऑफिस असिस्टेंट की Post है और मेरे प्यारे भाई पचपन सौ आपको ये पद मिल रहे हैं। और इसकी जो फीस लगती है ऑनलाइन आवेदन करने की, वो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की जो फीस है वो आठ सौ पचहत्तर रुपये है। आठ सौ पचहत्तर रुपये आपकी फ़ीस लगेगी। अगर आप एससी कैंडिडेट हैं, एसटी कैंडिडेट हैं या मेल कैंडिडेट हैं तो आपके लिए जो गाइज फीस है फीमेल कैंडिडेट के लिए वो एक सौ पचहत्तर रुपये। फिर से एक बार समझिए, अगर आप एससी कैंडिडेट हैं, एसटी कैंडिडेट हैं या फिर किसी भी कैटेगरी से फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपकी फ़ीस जो है मात्र एक सौ पचहत्तर रुपये लगेगी। एज जो है आपकी वो होनी चाहिए अट्ठारह से अट्ठाईस के बीच, और इसमें छूट मिलेगी वो ओबीसी को तीन साल की और एससी और एसटी कैंडिडेट को पाँच साल की। कहने का मतलब है कि अट्ठारह से लेकर के इकतीस साल तक वो ओबीसी कैंडिडेट जो है वो डाल सकते हैं और अट्ठारह से लेकर के तैंतीस साल तक एससी और एसटी कैंडिडेट डाल सकते हैं। बाकी अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं तो आपकी एज जो है वो अठारह से अट्ठाईस के बीच ही होनी चाहिए। ऑल इंडिया वैकेंसी है, मेल और फीमेल दोनों इसमें अप्लाई कर सकते हैं, चाहे आप मेल हैं तो भी, फीमेल हैं तो भी। क्वालिफिकेशन जो है इसमें केवल और केवल स्नातक जरूरी है। किसी भी सब्जेक्ट से, किसी भी स्ट्रीम से आप अगर ग्रेजुएशन कंप्लीट किए हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं।
इसके अलावा मैं आपको बता दूं मेरे भाई कि इसमें ऑनलाइन आवेदन जो है ये एक जून से स्टार्ट हो रहा है, यानी एक छः दो हज़ार चौबीस से ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो रहा है। और जो इसके ऑनलाइन आवेदन करने की लास्ट डेट है वो है अट्ठाईस छः दो हज़ार चौबीस। कहने का मतलब है एक जून 2024 से 28 जून 2024 के बीच इसके आवेदन होंगे, आप अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी इसमें अच्छी खासी है भाई, शुरुआत से ही आपको पैंतालीस हज़ार प्लस स्टार्टिंग से ही सैलरी मिलेगी। बाकी आपका अभी के हिसाब से पैंतालीस हज़ार मिल रही है, जब तक आपकी ज्वाइनिंग होगी तो ये गाइस फिफ्टी प्लस क्रॉस हो जाएगा। तो इस वजह से आप समझ सकते हैं कि कितनी बेहतरीन और कितनी लाजवाब वैकेंसी है जो आपके लिए आ रही है आपके इस मौके में चार चांद लगाने के लिए। अब मैं यहाँ पे कुछ बात कर लेता हूँ आपके एग्ज़ाम पैटर्न की। देखिए एग्ज़ाम पैटर्न की बात करें तो इसमें आपका दो पेपर होगा, पहले आपका प्री होगा, उसके बाद आपका मेंस होगा और इसके बाद आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। इसमें कोई भी इंटरव्यू नहीं है, केवल और केवल पहले आपको प्री क्वालिफाई करना है, फिर आपको मेंस क्वालिफाई करना है, उसके बाद आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। ना तो कोई फिजिकल है ना कोई इंटरव्यू है। प्री की बात करें गाइस तो प्रीलिम्स में जो होगा वो आप देख लीजिए, रीजनिंग के 40 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मैथ्स के 40 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी कि 40 क्वेश्चन 40 क्वेश्चन यानी कि 80 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ये 80 मार्क्स के होंगे। हल करने के लिए मात्र 45 मिनट का समय दिया जा रहा है। 45 मिनट में आपको 80 क्वेश्चन कंप्लीट करना है, 80 क्वेश्चन हल करना है। लेकिन डरने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, चाहे वो रीजनिंग का हो चाहे वो मैथ का हो, बहुत ईजी क्वेश्चंस हैं, क्योंकि आप इतना अंदाज़ा खुद लगा सकते हो कि मात्र 45 मिनट में 80 क्वेश्चंस करना ये गाइस कोई आसान काम नहीं है। इस वजह से बहुत ही ईजी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आपको केवल और केवल स्पीड की ज़रूरत है बस, कोई ज़्यादा टफ नहीं पूछा जाता है। नहीं विश्वास हो तो आप कोई एक मॉक वगैरह दे करके देख लीजिएगा। जब आप प्री क्वालिफाई हो जाएंगे उसके बाद आपका होगा मेंस। मेंस में देख लीजिए इसमें जो सिलेबस है वो गाइस पांच सब्जेक्ट के हैं। रीजनिंग होगा, GK, general awareness and current affair के क्वेश्चंस होंगे। हिंदी या फिर इंग्लिश ये आपके चॉइस के आधार पे है। अगर आप हिंदी भाषी क्षेत्र से हैं तो आप हिंदी चूज कर सकते हैं, इंग्लिश भाषी क्षेत्र से हैं तो आप इंग्लिश चूज कर सकते हैं। चालीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कंप्यूटर पूछा जाएगा, मैथ पूछा जाएगा। देखिए रीजनिंग के 40 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 50 नंबर के पूछे जाएंगे। कहने का मतलब है 40 क्वेश्चन 50 नंबर का होगा। जीके या जनरल अवेयरनेस के जो 40 क्वेश्चन पूछे जाएंगे ये 40 नंबर के होंगे। हिंदी या इंग्लिश ये आपके चॉइस के आधार पे है। 40 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 40 नंबर के होंगे। कंप्यूटर के 40 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 20 नंबर के हैं। मैथ्स के 40 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 50 नंबर के हैं। कहने का मतलब है अगर यहाँ पे देखा जाए तो जो टोटल क्वेश्चंस होगा मेंस में आपका वो 200 क्वेश्चंस होगा और इसमें जो मार्क्स मिलेंगे वो 200 मार्क्स मिलेंगे।
और हल करने के लिए आपको पूरे दो घंटे का समय यानी 120 मिनट का समय दिया जाएगा। नेगेटिव मार्किंग इसमें होगी वो है वन बाई फोर की, एक बटे चार के नेगेटिव मार्किंग है। अगर एक तरीके से कहूँ गाइस तो 200 मार्क्स का ये आपका एग्ज़ाम होगा और कम से कम आपको 125 से 130 के बीच मार्क्स लाना ही होगा, तभी आपका फाइनल सिलेक्शन हो सकता है। तो इस वजह से 125 से 130 आपको टारगेट बना करके चलना है अगर इसमें आपको जॉब लेनी है। की बात करेंगे तो देखिए डेट जो है पहले ही निर्धारित है।
एग्ज़ाम लेनी है तो।
प्रीलिम्स जो होगा आपका ये अगस्त में होगा, यानी अगस्त में आपका प्रीलिम्स करवा लिया जाएगा, उसके बाद रिजल्ट आएगा और उसके बाद आपका 6 अक्टूबर को मेंस का एग्जाम करवाया जाएगा, उसके बाद आपका फाइनल रिजल्ट आ जाएगा और मेरे प्यारे भाई अगर कहा जाए तो वही आपका नवंबर दिसंबर तक ज्वाइनिंग हो जाएगी। तो ये एक बेहतरीन मौका और शानदार मौका आपके लिए है। और इसके अलावा मैं आपको एक गिफ्ट देना चाहूँगा। गिफ्ट ये है गाइज आपके जीके के लिए, ये 5000 से ज़्यादा जीके की क्वेश्चंस की ई बुक है। इस ई बुक की सबसे बड़ी और ख़ास बात ये है कि इसमें जितने भी क्वेश्चंस हैं सरल लैंग्वेज में समझाए गए हैं ताकि पढ़ने में मज़ा आए। इसमें आपके सभी टॉपिक, सभी सब्जेक्ट यानी कि history, geography, economic, constitution, science, physics, chemistry, biology और स्टैटिक जीके के 5000 से ज़्यादा क्वेश्चन मिलेंगे, साथ में एक्स्ट्रा पॉइंट्स मिलेगा। इस ई बुक की सबसे बड़ी खास बात यह है कि ई बुक जो है आपकी इमेज और कलरफुल के साथ बनाई गई है। अगर आपको लेना है तो 60% के डिस्काउंट के साथ मात्र थर्टी नाइन रुपये में आप इसे परचेज कर सकते हैं, क्योंकि अभी इस पर सिक्सटी परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है। तो मात्र उनतालीस रुपये में आप इसे ले सकते हैं। अगर लेना है तो आप इसे दिए गए व्हाट्सएप नंबर, नंबर है eight nine four eight double six seven six five two, यानी कि नवासी अड़तालीस छियासठ छिहत्तर बावन, इस पर आपको व्हाट्सएप करना है और यहाँ से आपको ये ई बुक मिल जाएगी मात्र उनतालीस रुपये में। अगर आपको इसका डेमो रिव्यू देखना है तो आप ही इसी नंबर पर व्हाट्सएप करके इसका डेमो पेज भी देख सकते हैं। अगर आपको पसंद आता है तो आप इस ई बुक को एक बार ज़रूर पढ़ लीजिएगा। जीके का डर पूरी तरीके से आपका खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो जीके के डर से संबंधित आपका कोई भी गाइज अगर सवाल रहेगा ना तो वो ये सारी आपकी ई बुक जो है ख़त्म कर देगी। तो यहाँ पे मैंने आपको बता दिया भर्ती के बारे में, बहुत ही बेहतरीन Post है, बहुत ही बेहतरीन जॉब है। और मेरे प्यारे भाई अगर कहीं कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपके डाउट को क्लियर करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो आज के इस इंपॉर्टेंट लाजवाब वीडियो से नहीं मिलते हैं इसके बाद एक और नई खास वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।